हर कोई एक बोतल लिए घुम रहा है और लगातार थोड़ा थोड़ा करके पानी पी रहा है क्यूंकि मार्केटिंग करने वालों ने उन्हें ऐसा बताया है ज्यादा पानी पीने से खास कर अगर छोटे घुन पीए जाएं तो दिमाग में सूजन आ जाएगी साथ ही जब आपको पानी की जरूरत हो तब अगर आप पानी ना पीएं तो इससे सिस्टम को नुकसान होगा ये सिर्फ तरल पानी पीने की बात नहीं है आपको ऐसी चीजें खानी चाहिए जिनमें पानी की भरपूर मात्रा हो अगर आपको प्यास नहीं लग रहें अगर आप पानी नहीं पीते तो आपको कुछ नहीं होगा आप एकदम ठीक रहेंगे सिर्फ अमेरिका में ठंडे मौसम में भी हर कोई एक बोतल लेकर घूम रहा है और लगातार पानी पी रहा है क्यूंकि मार्किटिंग करने वालों ने उन्हें बताया है कि उन्हें बहुत सारा पानी पीना चाहिए बहुत ज्यादा पानी पीने से खास कर अगर छोटे घून पीए जाएं तो शरीर पानी सोख लेता है जब ये पानी सोख लेता है तो सोडियम का स्तार जो बहुत नाजुक रूप से संतुलित रहता है कम हो जाएगा बाकी के शरीर पर भी असर होता है पर शायद उतना सपष्ट नहीं दिखता लेकिन मस्तिश्क में सोडियम का स्तार कम होने से दिमाग में सूजन आ जाएगी इसका मतलब ये नहीं है कि आपका दिमाग बड़ा हो रहा है इसका मतलब है सूजन एक तरह की बीमारी है ठीक है दिमाग का विस्तार नहीं हो रहा सोडियम की कमी के कारण ये सूचकर बढ़ा हो रहा है तो चूंकि परियाप सोडियम मौजूद नहीं है इसलिए मस्तिश्क में ज्यादा पानी चला जाता है इस कोशिश में कि संतुलन कायम रखने के लिए जरूरी सोडियम पहुँचाया जा सके तो आपके दिमाग में ज्यादा पानी होने का मतलब है कि आप हिल जाएंगे मांस्क का संतुलन आ जाएगा जब आप ज्यादा पानी सोख लेते हैं देखे، अगर आप एक बार में काफी पानी पी लेते हैं तो शरीर तै करेगा कि कितना सोखना है, कितना बाहर निकालना है। लिकिन अगर आप दिन भर थोड़ा-thोड़ा पीते रहते हैं, तो शरीर एक तरह से धोका खा जाता है, और उससे जितना चाहिए, उससे ज्यादा पानी सोख लेता है। लिकिन अभी अगर आप दो लीटर पानी पीते हैं, तो पूरा का पूरा सिस्टम में नहीं जाएगा. जितना ज़रूरी है, शरीर ले लेगा और बाकी बाहर निकाल दिया जाएगा. तो पानी ना पीना और फिर भी बाहर घूमना बिलकुल संभव है. सिर्फ इसी लिए पानी पीने की ज़रूरत नहीं है, क्यूंकि आपको लगता है कि ऐसा करना अच्छा होता है. जब आपको प्यास लगती है, तब आपको पानी पीना चाहिए. बस ये सुनिश्चित करने के लिए, कि आप परियाप्त मात्रा में पानी पी रहे हैं, अपनी ज़रूरत से 10 प्रतिशत ज्यादा पीजे, एक दो घूंट ज्यादा, सिर्फ ये पका करने के लिए, कि आप कम नहीं पी रहे हैं. अगर आप ऐसे इंसान नहीं हैं, जो दिन भर अपने साथ हर वक्त पानी की बोतल लिए घूंटे हैं, तो थोड़ा ज्यादा पानी पी लेना अच्छा है. ताकि जब ज़रूरत आए, तब इससे पहले कि आप पानी पी पाएं, आपके पास थोड़ा समय हो, ताकि ये एमरजेंसी ना बन जाए. साथ ही जब आपको पानी की ज़रूरत हो, जब आप प्यासे हों, तब अगर आप पानी नहीं पीते, तो उससे सिस्टम को नुकसान पहुँचेगा. मैं कहूंगा कि इस पर बहुत भहस हो सकती है, इस मुद्दे पर डॉक्टर समुदाय निश्चेत रूप से विरोध करेगा, लेकिन वे शायद 20 साल या 30 साल बाद इससे सहमत हो जाएंगे. मैं तो कहूंगा कि अगर हर कोई अच्छा पानी पीता है और परियाप्त मात्रा में, तो दुनिया में दिल का दौरा पढ़ना 50 प्रतीशत कम हो जाएगा. जब सिस्टम में जरूरी मात्रा में पानी नहीं होता, तो दिल को बहुत ज्यादा नुकसान पहुँचता है. लेकिन जब मैं कहता हूँ पानी, तो ये सिर्फ तरल पानी पीने की बात नहीं है. आपको ऐसी चीजें खानी चाहिए, जिनमें पानी की भरपूर मात्रा हो. अगर आप एक फल खाते हैं, तो उसमें लगभग 90 प्रतिशत पानी होता है. सबजियों और दूसरी चीजों में 70 प्रतिशत से ज्यादा पानी होता है. आपके भोजन में कम से कम 70 प्रतिशत पानी मौजूद होना चाहिए. तो आप बहुत कम पानी वाला भोजन खाते हैं और वो आपके पेट में जाकर कॉंक्रीट की तरहम बैट जाता है. अब आप धेर सारा पानी पीते जाते हैं. इससे मदद नहीं मिलेगी. आपको ऐसी चीज़ें खानी चाहिएं जिनमें भरपूर पानी हो. आपके भोजन में पानी की मात्रा को कम से कम आपके शरीर में मौजूद पानी की मात्रा के बराबर होना चाहिए. तो जो भी भोजन आप खाएं उसमें कम से कम सत्तर प्रतिशत पानी होना चाहिए. तो यही वज़य है कि सबजियां और फल आपके भोजन का हिस्सा होना चाहिए ताकि पानी मौजूद रहे. कुछ परिस्थितियों में पानी न पीना चलेगा. लेकिन अगर प्यास लगने का संकेत है तो आपको जरूर पानी पीना चाहिए. यह बहुत जरूरी है कि प्यास लगने पर आप पानी जरूर पिएं क्यूंकि शरीर का अपना तरीका होता है. जब यह संकेत देता है कि आपको पानी की जरूरत है तो आपको 20 मिनिट के अंदर या ज्यादा से ज्यादा आदे घंटे में परियाप्त मात्र में पानी पी लेना चाहिए। अगर आप परियाप्त पानी पीते हैं, तो शरीर तै कर लेगा कि कितना रखना है और कितना निकालना है।